जय श्री कृष्ण दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का vrat tyohar upay चैनल में। दोस्तों, आप सभी ने फिटकरी के बारे में तो सुना ही होगा। फिटकरी के बहुत सारे फायदे होते हैं, जिसमें से कुछ सेहत संबंधी फायदा भी हम फिटकरी से ले सकते हैं। इसके अलावा क्या आप जानते हैं दोस्तों कि फिटकरी से आप अपनी आर्थिक समस्याओं से भी छुटकारा पा सकते हैं। इसके अलावा भी आप बहुत सारे ऐसे परेशानियां हैं जिनसे आप फिटकरी के कुछ उपायों को करके अपने जीवन को खुशियों से भर सकते हैं। आज के वीडियो में दोस्तों मैं आपको इन्हीं कुछ उपायों के बारे में बताने जा रही हूं जो कि फिटकरी से जुड़े हुए हैं। वीडियो को ध्यान से देखें दोस्तों और अपनी समस्या के अनुसार फिटकरी के जो भी मैं उपाय आपको बताने जा रही हूं उनको नोट कर लें। लेकिन उससे पहले आप जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें। तो दोस्तों मैं आपको बता रही थी कि फिटकरी से हम अपनी आर्थिक समस्या से जुड़े हुए जो भी परेशानियां हैं उनको भी दूर कर सकते हैं। सबसे पहला उपाय है कि अगर आप अपने जीवन में तरक्की पाना चाहते हैं, धन लाभ चाहते हैं, तो उसके लिए आप फिटकरी का क्या उपाय कर सकते हैं। दोस्तों ऐसा ज्योतिष शास्त्र में भी बताया गया है कि अगर आप आर्थिक समस्याओं से जूझ रहे हैं तो आपको फिटकरी का एक टुकड़ा अपनी तिजोरी में रखना चाहिए। फिटकरी को आप स्नान करते समय, नहाते समय पानी में भी मिला सकते हैं। ऐसा करने से भी आपको लाभ होगा, साथ ही आपकी आर्थिक स्थिति मजबूत हो जाएगी। इसके अलावा आप एक काले रंग के कपड़े में फिटकरी का एक टुकड़ा बांधकर घर के मुख्य दरवाजे पर टांग दें। ऐसा करने से आपके घर में नकारात्मक ऊर्जा प्रवेश नहीं करती है और आपके बिजनेस में, आपके व्यवसाय में आपको तरक्की मिलती है। दूसरा उपाय जो कि फिटकरी से जुड़ा हुआ है वो है आपको कर्ज से छुटकारा दिलाने के लिए। दोस्तों अगर आप दिन प्रतिदिन कर्ज में दबते जा रहे हैं, आपका कर्जा कम होने के बजाय बढ़ता जा रहा है, तो इससे छुटकारा पाने का एक आसान उपाय ये है कि आपको करना ये है कि पान के पत्ते पर फिटकरी का एक टुकड़ा रखकर उस पर सिंदूर लगाएं और इसे एक धागे में बांध दें। इसके बाद बुधवार के दिन इसे पीपल के पेड़ की जड़ों में दबा दें। ऐसा माना जाता है दोस्तों कि अगर आप इस उपाय को करेंगे तो जल्द ही आपको कर्ज से छुटकारा मिल जाएगा। तीसरा उपाय है दोस्तों बुरी नज़र से बचने का। बुरी नज़र उतारने के लिए फिटकरी के टुकड़े को उस व्यक्ति के ऊपर से सात बार घुमा दीजिए और उसको जला दें। फिटकरी जलाने से बुरी नज़र का प्रभाव पूरी तरह से और बहुत जल्द समाप्त हो जाएगा।
चौथा उपाय है दोस्तों, अगर आपके घर में कोई vastu dosh है तो उसको दूर करने के लिए भी आप फिटकरी का ये उपाय कर सकते हैं। इसके लिए आपको करना यह है दोस्तों कि आपके जो कमरे हैं उनके कोनों में आपको फिटकरी का टुकड़ा रख देना है। ज्योतिष शास्त्र के अनुसार भी फिटकरी घर में रखने से नकारात्मकता खत्म हो जाती है, vastu dosh का प्रभाव घर के सदस्यों पर भी नहीं पड़ता है। अगला उपाय है दोस्तों कि अगर आपको डरावने सपने आते हैं तो उन सपनों से बचने के लिए भी आप फिटकरी का ये उपाय कर सकते हैं। आपको करना ये है कि आप फिटकरी को काले रंग के कपड़े में बांधकर अपने बिस्तर के नीचे रखें जिस तरफ आप सोते हैं। ऐसा करने से आपको डरावने सपने नहीं आएंगे। दोस्तों ये थे फिटकरी के कुछ उपाय जो कि बहुत ही सरल हैं, बहुत ही आसान है। आप आराम से घर में इन उपायों को कर सकते हैं। इन उपायों को करने के बाद आपको जो भी फीडबैक मिले वो आप मेरे साथ ज़रूर शेयर करिएगा। साथ ही वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और देखते रहिए vrat tyohar upay चैनल। जय श्री कृष्ण।